Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 3 force and pressure. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। और साथ में आपको बता दें दोस्तों कि ये जो लेक्चर है हमारे इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होने वाला है, यानी कि ये चैप्टर आज के दिन हो जाएगा कंप्लीट। ओके दोस्तों, तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बचे हुए हैं इस चैप्टर का, तो आज के इस लेक्चर में कराने वाला हूं, जिसका नाम है दोस्तों buoyancy force and Archimedes principle. ये दो बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है। ये कंसेप्ट आपने समझ लिया तो बहुत सारी चीज आपको समझ में आ जाएगी, इसलिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आज का, कंसेप्चुअल है, क्योंकि ये चीज आपको फ्यूचर में बहुत ज्यादा काम आएगा। हायर स्टैंडर्ड में जब जाओगे बहुत सारी चीज सीखने मिलेगी, खासकर इंजीनियरिंग जब करोगे ना, तो ये फंडा जो है ना बायंसी वाला, ये आपको पता चलेगा अभी, तो ध्यान से देखिएगा, एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो है हमारे लिए वो है बायंसी फोर्स, ठीक है, B U Y buoyancy force, ठीक है। तो बायंसी फोर्स का बेसिक मीनिंग क्या होता है, अगर मैं इसको समझने की कोशिश करूं, बायंसी फोर्स बोल लो, बायंट फोर्स भी बोलते हैं इसको, और ये प्रोसेस को बायंसी बोलते हैं, ठीक है। तो let's suppose I am taking one example कि समझ लो मेरे पास एक टब है। टब मतलब क्या होगा, आपके घर में बहुत सारे बाल्टी होती है, टब्स होते हैं, तो उसमें मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे ना, यहाँ तक मैंने पानी भर के रखा हुआ है, यहाँ तक मैंने क्या कर दिया है, ये टब के अंदर बहुत सारे पानी मैंने भर दिया है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये टब के अंदर पानी है, साथ ही में मैं क्या कर रहा हूँ, एक बॉटल ले रहा हूँ। <clears throat> वो बॉटल को क्या करता हूं मैं, एक तरीके से इसके अंदर मैंने डिस्प्लेस कर दिया, ये बॉटल को मैंने क्या कर दिया, इसके अंदर मैंने डाल दिया। तो जैसे ही वो टब के अंदर में पानी आ, पानी जो था आपके बॉटल टब के अंदर जो पानी था उसके ऊपर जब मैंने बॉटल डाला दोस्तों, तो यहाँ पे दो कंडीशंस होंगे। दो कंडीशन ये होंगे। सबसे पहला कंडीशन ये होगा कि बॉटल जब हल्का रहेगा, उसके अंदर कुछ भी नहीं रहेगा, तो वो पानी के ऊपर फ्लोट करेगा, क्योंकि बॉटल की जो डेंसिटी होती है ना वो कम है पानी से। अगर किसी की भी डेंसिटी कम होगी पानी से तो वो क्या होगा, फ्लोट होगा। सबसे समझने वाली बात यह है डेंसिटी। तो डेंसिटी का मतलब मैंने फर्स्ट लेक्चर में आपको बताया भी था, तो density is equal to mass upon volume, यानी कि कोई भी चीज का डेंसिटी हम लोग कैसे निकालते हैं कि कितना मास है उस चीज का और कितने वॉल्यूम में है। तो अगर मैं बॉटल का डेंसिटी पानी के डेंसिटी से कंपेयर करूंगा तो पानी का जो डेंसिटी है वो क्या है, मोर है, ज्यादा बड़ा है पानी, पानी ज्यादा है ना, और बॉटल छोटा सा चीज है, हल्का सा चीज है, उसका वजन भी कम है, तो वो क्या करेगा, फ्लोट करेगा। जैसे कि आपके जो शिप्स होते हैं, बड़े बड़े जहाज जो होते हैं, वो पानी के ऊपर फ्लोट क्यों करते हैं समुद्र के ऊपर, क्योंकि समुद्र बहुत बड़ा है, उसके कंपेरिजन में आपका जो बोट है वो काफी छोटा है, लेकिन उसका बेस भी होना चाहिए तभी तो वो फ्लोट करेगा। एक सुई डाल दो वो तो डूब जाएगा, करेक्ट है। तो यहाँ पे कहने का मतलब है इसका डेंसिटी लो है, इसका डेंसिटी हाई है, मोर है, ठीक है, हाई लिख देता हूं यहाँ पे, डेंसिटी हाई है, दैट्स वाई ये फ्लोट कर रहा है। लेकिन कंडीशन यहाँ पे मैं चेंज करूंगा कि मैं क्या करता हूं, अब पानी जो बॉटल है उसका ढक्कन मैं ओपन कर देता हूं, यानी कि जब बॉटल का ढक्कन ओपन हो जाएगा, समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूं, ये अभी जो आपका ढक्कन जो था बॉटल का, <clears throat> मैंने क्या कर दिया, एक तरीके से इसको ओपन कर दिया। क्या हो गया, ये ओपन हो गया। तो पानी का बॉटल का जैसे ढक्कन मैंने ओपन कर दिया तो पानी इसके अंदर घुसना शुरू करेगा। तो जैसे ही पानी इसके अंदर घुसना शुरू करेगा तो ये बॉटल जो है ये डूबने लगेगा। करेक्ट है, समझ में आ रहा है? ये बॉटल जो है वो क्या हो जाएगा, डूबने लगेगा। ये करके देख सकते हो आप लोग अपने टब में। आप क्या करो, एक प्लास्टिक का बॉटल लो, उसके ऊपर पहले जब डालोगे तो फ्लोट करेगा, लेकिन जैसे ही उसको थोड़ा सा आप प्रेशर लगाओ नीचे की तरफ तो पानी उसके अंदर भर जाएगा, तो वो ऑटोमेटिकली डूबने लगेगा। लेकिन आप एक चीज नोटिस करोगे दोस्तों, यहाँ पे कंसेप्ट आता है हमारा अभी असली वाला बायंसी फोर्स। तो क्या होता है, whenever anything is sinking in the water, पानी के अंदर जब वो डूबने लगता है तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगता है और उसी को बोलते हैं बायंसी फोर्स। लेकिन उसके पहले एक और कंसेप्ट ये है कि ये पानी जब डूब, ये बॉटल जब डूब रहा था तो ये नीचे ही क्यों जा रहा था? बिकॉज इसके ऊपर एक फोर्स काम कर रहा था जिसका नाम है दोस्तों एफ जी, यानी कि ग्रेविटी। ग्रेविटी का फोर्स जो है, ग्रेविटेशनल फोर्स जिसको बोलते हैं, कोई भी चीज को नीचे खींचता है, करेक्ट है। तो जब इसके अंदर वेट आ गया, ये बॉटल के अंदर जब वजन आ गया, पानी भर गया, तो वो क्या होगा, नीचे नीचे धीरे धीरे जाना शुरू होगा क्योंकि ग्रेविटी उसको खींच रहा है। और एट द सेम टाइम क्या होता है कि ये बॉटल के ऊपर, ये बॉटल जो था दोस्तों, ये बॉटल के ऊपर अभी एक फोर्स और एक्ट करेगा जिसको हम लोग बोलते हैं एफ बी। ये बॉटल के ऊपर क्या करेगा, एक और फोर्स एक्ट करेगा ऊपर की तरफ, और इसको हम लोग बोलते हैं एफ बी। और यही एफ जी, एफ बी जो है दोस्तों, इसी को हम लोग बोलते हैं बायंट फोर्स। क्या बोलते हैं, बायंट फोर्स। तो बायंट फोर्स क्या होता है, एक ऐसा फोर्स होता है जो कि आपके बॉटल या फिर कोई भी चीज के ऊपर, आपका ह्यूमन बॉडी क्यों ना हो, आपका कोई भी सामान के ऊपर एक्ट करता है ताकि उसको ऊपर बनाने की कोशिश करो, उसको ऊपर उठाने की कोशिश करे। तो ये जो टाइप के फोर्स होते हैं इसको हम लोग बोलते हैं बायंसी फोर्स। तो एट द सेम टाइम जब भी कोई भी चीज, जैसे कि कोई नदी है, समंदर का एग्जाम्पल लूंगा, कोई भी चीज जब हम लोग समंदर में फेंकते हैं तो धीरे धीरे डूबने लगेगा, लेकिन डूबने के बाद क्या होगा, वो वापस से ऊपर आने लगेगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही आपने डुबाया उसको तो ग्रेविटी उसको खींच रहा था, एक हद तक खींच रहा था उसको, लेकिन कुछ देर के बाद क्या होता है कि बायंसी फोर्स जो होता है उस ऑब्जेक्ट का, वो भी उसको ऊपर की तरफ खींचता है, तो वो ऑब्जेक्ट ऑटोमेटिकली ऊपर की तरफ आ जाता है बिकॉज ऑफ दैट. तो यहाँ पे दो कंडीशन अराइज होता है। दो कंडीशन ये अराइज होता है कि बायंस, आपने देखा होगा कि सर अभी सवाल मेरे को आप पूछोगे कि सर ऐसा तो नहीं होता है कि हर एक ऑब्जेक्ट ऊपर आ जाए, कुछ ऑब्जेक्ट डूब भी जाते हैं, नीचे के नीचे ही रह जाते हैं, कुछ ऑब्जेक्ट फ्लोट करने लगते हैं, कुछ ऑब्जेक्ट ऊपर आ जाते हैं। तो ये क्यों होता है, इसमें भी तीन कंडीशन है। तो वो तीन कंडीशन क्या होता है ये मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। कंडीशन ये है कि अगर मेरा ऑब्जेक्ट का जो बायंसी फोर्स है, यानी कि जो एफबी लिख रहा हूं, बायंसी फोर्स के लिए मैं एफबी लिख रहा हूं, तो अगर मेरा जो ऑब्जेक्ट का बायंसी फोर्स है अगर ज्यादा है उसके वेट से, ठीक है ना, बायंसी फोर्स है यानी ये ऑब्जेक्ट है मेरा, इसका जो बायंसी फोर्स यानी ऊपर वाला जो फोर्स है जो उसको ऊपर खींच रहा है उसका अगर वैल्यू ज्यादा है उसके खुद के वजन से, तो मुझे बताओ क्या होगा, तो वो ऑब्जेक्ट क्या करेगा, ऑब्वियसली फ्लोट करेगा ना, ऊपर आ जाएगा वो, ठीक है। तो यहां पे जो ऑब्जेक्ट होगा वो वेट जो है कम हो गया, बायंसी फोर्स मेरा ज्यादा हो गया, इसके लिए वो ऑब्जेक्ट क्या करेगा, तैरेगा, फ्लोट करेगा। दूसरा कंडीशन ये बोलता है कि ऑब्जेक्ट में अगर जो बायंसी फोर्स है इसका जो वैल्यू होगा कम होगा वेट से, यानी कि इस बार वेट आपका ज्यादा हो गया, यानी इसका जो वजन होगा बॉटल का, समझ लो कोई भी चीज का अगर बहुत ज्यादा वजन है और उसका बायंसी फोर्स उसके ऊपर लग रहा होगा, लेकिन बायंसी फोर्स उतना ज्यादा नहीं है कि वो वेट को यहां पे बैलेंस कर पाए, ज्यादा हो गया ना, वेट ज्यादा हो गया, बायंसी फोर्स कम हो गया, तो वो ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, बिकॉज ऑफ वेट ग्रेविटी उसको खींचेगा खींचेगा और वो नीचे आ जाएगा, यानी कि वो ऑब्जेक्ट सिंक हो जाएगा। सिंक मतलब डूब जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब तीसरा यहां पे कंडीशन ये होता है कि जब भी हमारा जो बायंसी फोर्स होगा वो इक्वल हो जाएगा उसके वेट से या फिर ग्रेविटी वाले फोर्स से, यानी कि ये जो मेरा बॉटल था समझ लो, तो उसके ऊपर जो बायंसी फोर्स लग रहा था और जो उसके ऊपर जो ग्रेविटी फोर्स लग रहा था वो दोनों अगर इक्वल है, खुद का वजन उसका और जो उसका बायंसी फोर्स दोनों जो हो रहा था वो अगर इक्वल है, तो वो केस में क्या हो जाएगा कि वो जो भी ऑब्जेक्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, वो बैलेंस हो जाएगा, वो रुक जाएगा। और वो ऑब्जेक्ट क्या करेगा यहाँ पे, जो लिक्विड होगा ना, अभी यहां पे देखो ये भी यहां पे क्या करेगा, फ्लोट करेगा, लेकिन दोनों में फर्क क्या होगा, पहले वाले फ्लोट में क्या हो जाएगा, जब आपका बायंसी फोर्स का जो वैल्यू है वो वेट से अगर ज्यादा होता है तो वो फ्लोट करेगा, लेकिन लिक्विड के ऊपर फ्लोट करेगा, ठीक है ना, अपर साइड ऑफ लिक्विड, ऊपर, अपर साइड ऑफ लिक्विड, यानी कि पानी के ऊपर, जैसे कि ये पानी का लेयर था तो बॉटल जो है यहां पे आके तैरेगा, समझ में आ रहा है, पानी का जो लेयर है उसके ऊपर आके तैरेगा, जैसे कि हम लोग स्विमिंग पूल में पानी के ऊपर कैसे उल्टा लेटते हैं ऐसा, ठीक है ना, तो वैसे ही ऊपर तैरेगा, क्योंकि हमारा जो बायंसी फोर्स था वो पानी के हमारे जो वजन से ज्यादा हो गया यहाँ पे, इसके लिए हम लोग वहां पे क्या करते हैं, फ्लोट करते हैं अपर साइड। लेकिन जब हमारा बायंसी फोर्स और वेट का वजन यानी दोनों का इक्वल हो जाएगा तो वो केस में फ्लोट होगा, लेकिन फ्लोट कहां होगा, इनसाइड द लिक्विड, यानी कि पानी के अंदर ही वो क्या करेगा, फ्लोट करेगा, इनसाइड द लिक्विड, यानी कि कहीं ना कहीं यहां पे देखो ये पानी के अंदर ही फ्लोट कर रहा है, ना डूबा है ना ऊपर आया, ये कहीं ना कहीं बीच में जाके क्या कर रहा है, वो तैर रहा है, बीच में ही फ्लोट करता रहेगा, क्योंकि उसको एक जो चीज है बायंसी फोर्स वो उसको ऊपर भी खींच रहा है और एक चीज है उसको जो ग्रेविटी है जो वेट है उसको भी नीचे खींच रहा है, तो ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, वो कहीं ना कहीं बीच में क्या करता रहेगा, तैरता रहेगा, फ्लोट करता रहेगा। और यही सब कंडीशन को दोस्तों बोलते हैं हमारा बायंट फोर्स, बायंसी फोर्स, या फिर ये पूरे प्रॉपर्टी को बोला जाता है बायंसी। क्लियर है दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि ये पहला टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। What do you mean by buoyant force, buoyancy, ये सब चीज समझ में आ गया। अब इसी से मिलता जुलता एक और हमें चीज पढ़ना है जिसका नाम है आर्किमिडीज प्रिंसिपल। तो ये जो आर्किमिडीज प्रिंसिपल है ये एग्जैक्टली है क्या, ये हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। ओके, बहुत ईजी है ऑलमोस्ट। आपने बायंसी फोर्स अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा ना तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल चुटकी बजाते ही समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसमें कुछ ज्यादा है नहीं। ठीक है, तो फटाफट से देख लेते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल, फिर हमारा जो आज का लेक्चर है वो समाप्त हो जाएगा। छोटा सा ही लेक्चर होगा दोस्तों, और आपका ये चैप्टर भी उसी के साथ क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो ध्यान से देखो, बहुत ही मजेदार चीज है। तो चलो देखते हैं इसको। Okay, what is topic is Archimedes principle. Archimedes ये टॉपिक हमारे इंजीनियरिंग में भी था दोस्तों, जब हम लोग इंजीनियरिंग करते थे तो ये प्रिंसिपल जो है रहता है और इसके ऊपर हमने एक एक्सपेरिमेंट भी किया हुआ है। तो जरूर से वो एक्सपेरिमेंट में आपको कभी मौका मिला, जैसे मैंने बोला कि एक्सपेरिमेंट सीरीज शुरू करने वाले हैं हम लोग, तो जब भी मौका मिलेगा मैं आपको जरूर से आर्किमिडीज प्रिंसिपल का रियल फैक्ट बताऊंगा। ओके, तो चलो देखते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल होता क्या है। तो let's suppose I am taking one beaker here, एक बीकर ले लो, इसमें मैं क्या करता हूँ, एक रस्सी से बांध के क्या करता हूँ, एक पत्थर बांध देता हूँ, एक बॉल जैसा कुछ स्ट्रक्चर बांध दिया मैंने, ठीक है ना। क्या कर दिया मैंने, एक रस्सी से एक बॉल को टाई अप कर दिया, लोखंड का बॉल ले लो, कोई भी चीज का बॉल ले लो, यहाँ पे टाई अप कर दिया। तो जब ये खाली है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है दोस्तों, कुछ भी नहीं है मतलब एकदम खाली बीकर है, मैंने डाल दिया तो वो नीचे आ जाएगा ऑब्वियसली, उसके वजन से नीचे आ जाएगा। लेकिन जब भी मैं क्या करता हूं, सेम बीकर लेता हूं एक और, इस बार मैं क्या करता हूं, जो मैंने ऑलरेडी ये जो इसमें डाला हुआ है, जो बॉल डाला हुआ है, अब मैं क्या करता हूं, ये बीकर में पानी डालना शुरू करता हूं। तो पानी यहाँ पे क्या हो गया, समझ लो भर गया। यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, पानी डालना शुरू कर दिया। यही कंडीशन देखो, इसी का कंडीशन ये जो है ना, यही कंडीशन में समझ लो यहाँ पे मैं पानी डाल रहा हूँ, पानी डालते जा रहा हूँ, डालते जा रहा हूँ, डालते जा रहा हूँ, पानी आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। तो ये जब बॉल होगा, पानी डालने की वजह से क्या हो जाएगा, वो धीरे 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 ऊपर जाना शुरू करेगा, यानी कि एक तरीके से वो कहीं ना कहीं ऊपर पहुंच जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब वो बीकर खाली था, ये घर पे आप कर सकते हो, एक खाली चीज ले लो, एक बर्तन ले लो, उसमें कुछ चीज़ डाल दो, लेकिन जैसे ही आप उसके जब कुछ नहीं रहेगा, खाली रहेगा तो वो नीचे रहेगा, यानी बेस पे रहेगा उसके। लेकिन जैसे आपने पानी उसमें डालना शुरू किया तो बिकॉज ऑफ दैट पानी, बिकॉज ऑफ दैट वाटर, जो ऑब्जेक्ट रहेगा वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ आना शुरू हो जाएगा, भले आप पानी डाल रहे हो उसके अंदर। तो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि जैसे अभी हमने हमने पढ़ा अभी अभी बायंसी फोर्स, कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब पानी के अंदर होता है तो उसके अपवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि ऊपर की तरफ एक फोर्स एक्ट करता है जिसका नाम है बायंसी फोर्स एफ बी। तो whenever any object is inside a liquid, immerse in a liquid, कोई भी लिक्विड के अंदर, चाहे वो पानी हो, केमिकल हो, कोई भी चीज हो दोस्तों, जब वो कोई भी लिक्विड के अंदर होता है तो उसके ऊपर एक फोर्स एक्ट करता है जिसको हम लोग बोलते हैं बायंसी फोर्स। क्या बोलते हैं दोस्तों, बायंसी फोर्स बोलते हैं। और वही जो बायंसी फोर्स होता है ना दोस्तों, यही जो बायंसी फोर्स होता है वो कभी कभार इक्वल हो जाता है आपके ग्रेविटेशनल फोर्स से, यानी कि एफ जी से। तो जब ऐसा होता है तो अभी अभी हमने कंडीशन देखा कि whenever any object buoyancy force is equal to the weight of that particular object, then the object is float inside the object uh, water, यानी कि ये पानी के अंदर ही ऐसा तैरेगा, करेक्ट है, जब दोनों इक्वल हो जाएंगे। लेकिन बायंसी फोर्स जब ज्यादा हो गया तो यहां पे आके तैरेगा, बायंसी फोर्स कम हो गया तो ये पूरा नीचे चले जाएगा। और यही चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, बायंसी फोर्स बोलते हैं। और इन शॉर्ट ये पूरा जो प्रिंसिपल हो रहा है ना, मतलब जो सिद्धांत हो रहा है, जो एक तरीके से फंडामेंटल चीज हो रही है यहाँ पे, वो उसका जो नाम रखा गया है वो साइंटिस्ट ने रखा गया आर्किमिडीज प्रिंसिपल। यानी कि एक छोटा सा एक प्रिंसिपल है, वो क्या बोलता है इसी का कि the principle states that, this principle, मैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल की बात कर रहा हूं, this Archimedes principle states that when an object is partially और फुल्ली इमेंस इन अ लिक्विड, यानी कि जब मैं कोई भी ऑब्जेक्ट को पूरा का पूरा या फिर आधा अधूरा कोई भी लिक्विड के अंदर डालता हूं तो एक फोर्स होता है बायंसी नाम का, वो ऑब्जेक्ट के ऊपर काम करता है ताकि वो ऑब्जेक्ट को उठा के ऊपर लेके जा सके अपवर्ड डायरेक्शन में। और यही जो फोर्स होता है कभी-कभी इक्वल हो जाता है वेट ऑफ द फ्लूइड, यानी कि ये जो वेट है ना फ्लूइड का ऑब्जेक्ट की वजह से जो हो रहा है उसके बराबर हो जाता है, एंड दैट्स व्हाई वो ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ आने लगता है। एंड यही जो प्रिंसिपल है इसी को हम लोग बोलते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही साधारण सा कंसेप्ट था और उम्मीद करता हूं कि हर एक को यहाँ पे buoyancy and principle, Archimedes principle ये चीज समझ में आ गया होगा। तो जरूर से इसको याद कर लेना दोस्तों, इसके जो भी स्टेटमेंट होंगे, जो भी इसका आंसर क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में हमेशा इसके ऊपर, तो लर्न कर लेना और एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर करना। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है जिसका नाम है buoyancy force and Archimedes principle, ये होता है समाप्त। एंड इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है force and pressure, ये भी होता है टोटली समाप्त। ठीक है, तो जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में जिसमें हम लोग और भी आपके लिए ऐसे ही बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करेंगे और फटाफट से कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो ये वीडियो आपको एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स लोग को शेयर करो यार, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, पब्लिक को बोलो यार वीडियोस देखो तभी आपको नॉलेज मिलेगा यार। अगर आपको स्मार्ट बनना है, अगर आपको कंसेप्चुअल नॉलेज का किंग बनना है, तो ये मेहनत करके बना रहा हूँ वीडियोस, पूरा देखोगे कंसेप्चुअल नॉलेज तभी गेन होगा। और अपने सारे फ्रेंड्स को शेयर करो, रिलेटिव्स को शेयर करो, आगे बढ़ाओ ताकि हर एक लोग यहाँ पे कंसेप्चुअल नॉलेज गेन करके अपने माइंड को शार्प बना सके। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल पे न्यू हो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियोस लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.